Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Syllogs का पार्ट फोर, ठीक है। इससे पहले मैंने आप लोग को ये तीनों पार्ट पढ़ा दिए हैं, अगर आप लोगों ने अभी तक ये नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा। पार्ट वन और टू में हमने क्या पढ़ा था? पार्ट वन और टू में हमने पढ़ा था सम, नो, ऑल और सम नॉट, ठीक है। ये हमने ड्रॉ करना सीखा था, इससे कंक्लूजन में सॉल्व करना सीखा था। पार्ट थ्री में हमने क्या पढ़ा था? आइदर और वाले केस पढ़े थे, नाइदर नॉर वाले केस पढ़े थे, और जितने ऑप्शन रहते हैं हमने उसको जानना सीख लिया था, ठीक है। आज पार्ट फोर में हम क्या पढ़ेंगे? पॉसिबल केस पढ़ेंगे, ठीक है। पार्ट फोर में क्या पढ़ेंगे? पॉसिबल केस पढ़ेंगे। इसमें क्या रहता है, इसमें आप लोगों को कंक्लूज़न में कुछ ऐसा वर्ड्स दिए रहा दिया होगा जिसको देखकर आप ये समझ पाएंगे कि कंक्लूज़न नॉर्मल वाला है, हमने जैसे पढ़ा था पांच ऑप्शन पे, वो नॉर्मल वाला है कि Possibility वाला है, ठीक है। और कभी भी स्टेटमेंट में Possibility का कुछ भी नहीं दिया रहता है, ठीक है। जब भी दिया रहेगा किस में दिया रहेगा? कंक्लूज़न में ही लिखा रहेगा, ठीक है। और ये तो हो गया, इतनी बातें आई समझ में। अब चलते हैं हम आगे की तरफ, ठीक है। ये लिखा हुआ है, if in any conclusion the words if, can be, being, possibility, ठीक है, इस टाइप का अगर वर्ड दिया हो रहेगा तो केस कौन सा रहेगा? पॉसिबल केस रहेगा, ठीक है। मतलब हिंदी में अगर कुछ संभावना से रिलेटेड अगर कुछ भी वर्ड दिख गया, संभावना, संभव, ऐसा कुछ भी वर्ड दिख गया, मतलब इसमें क्या पूछा है, इसकी Possibility पूछा है, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। सबसे पहले क्या ध्यान रखना है, हमने देख लिया कंक्लूज़न में कि अगर इतने वर्ड दिए हुए हैं मतलब क्या है, ये पॉसिबल केस है, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, कभी भी पॉसिबल केस में आइदर और नहीं चलता है, पॉसिबल केस में आइदर और नहीं चलता है। मतलब मान लो पहला कंक्लूज़न, ये दूसरा कंक्लूज़न, ठीक है, इसमें पूछ दिया कुछ Possibility पूछा, इसमें भी कुछ Possibility पूछा, ये दोनों गलत आ गए, तो हम ऐसा नहीं करेंगे कि दोनों गलत है तो अब हम चलेंगे आइदर और चेक करने। हमने देख लिया दोनों गलत है, Possibility है, मतलब आइदर और तो चलना ही नहीं है, ठीक है। थर्ड ऑप्शन Possibility में कोई काम ही नहीं है थर्ड ऑप्शन का, ठीक है, आइदर और का कुछ काम नहीं रहता। Possibility हमने देख लिया तो आइदर और उस पर नहीं चलेगा, ठीक है। दो बातें ध्यान में रखा हम लोगों ने। सबसे पहले क्या कि Possibility से रिलेटेड कुछ वर्ड दिख गया, मतलब वो पॉसिबल केस है। दूसरा कि Possibility में कभी भी आइदर और नहीं चलेगा, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे की तरफ। मान लो ये Possibility का कुछ दिया हुआ है, ठीक है, इसमें आप लोगों को मैंने चार वर्ड बताए हैं। Syllogs में क्या क्या रहते हैं, नो, सम, ऑल और सम नॉट, ठीक है। हमेशा इन दोनों का पेयर बनेगा, हमेशा इन दोनों का पेयर बनेगा, ठीक है। अगर किसी कंक्लूज़न में मान लो ऐसा लिखा है no A is B is a possibility, ठीक है, ऐसे लिखा हुआ है मान लो, तो हम क्या चेक करेंगे, नो लिखा है मतलब नो का भी चेक करेंगे और सम का भी चेक करेंगे, ठीक है। अगर यहीं पे अगर सम लिखा हुआ रहेगा तो सम ए आर बी लिखा हुआ रहेगा तो हम क्या करेंगे, सम को भी चेक करेंगे और नो को भी चेक करेंगे, ठीक है। मतलब Possibility में क्या रहता है कि हम पेयर को चेक करते हैं, सम है तो नो भी चेक होगा और ऑल है तो सम नॉट भी चेक होगा, सम नॉट है तो ऑल भी चेक होगा। मतलब एक अगर दिया हुआ हो दोनों में से तो हम दोनों को चेक करते हैं, पहली बात, ठीक है। Possibility में क्या रहेगा, नो दिया है तो सम और नो दोनों चेक होगा, सम दिया है तो भी नो और सम दोनों चेक होगा, ऑल दिया है तो सम नॉट ऑल दोनों चेक होगा, सम नॉट दिया हुआ है तो भी ऑल और सम नॉट दोनों चेक होगा। मतलब हमेशा पेयर में हम चेक करके चलेंगे इसको, ठीक है। पहली बात आई समझ में। अब दूसरी क्या है, नो और सम। नो अगर कंक्लूज़न में दिया, हमने दोनों को चेक कर लिया, ठीक है। अब जब दोनों को चेक करूँगी मैं तो दोनों ही गलत आना चाहिए। मतलब कोई अगर कंक्लूज़न लिखा है no A is B is a possibility, ठीक है, मान लो ऐसा लिखा हुआ है, मैंने अब नो इज़ बी में मेरा कोई डायग्राम रहेगा तो मैं नो को भी चेक करूँगी और सम को भी चेक करूँगी, ठीक है। नो वाले में मैं नो ए इज़ बी भी मेरा गलत आना चाहिए और सम ए इज़ बी भी गलत आना चाहिए। अगर दोनों गलत आ गया तो क्या है, Possibility फॉलो कर जाएगी। अगर नो और सम में से कोई भी सही हो गया तो Possibility फॉलो नहीं करती है। इतनी बात आई समझ में। ये रहा हमारा पहला स्टेटमेंट, क्या बोल रहा है, सम क्लास आर बॉयज़, ठीक है, फिर ऑल बॉयज़ आर स्टूडेंट्स, ठीक है, नो क्लास इज़ टीचर, ठीक है, और क्या बोल रहा है, सम स्टूडेंट्स आर गर्ल्स, ठीक है, ये बोल रहा है। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूज़न की तरफ, ठीक है। कंक्लूज़न ये रहा, स्टेटमेंट से मैंने ये ड्रॉ कर लिया। अब कंक्लूज़न आप देख सकते हैं क्या लिखा है, सम बॉयज़ आर क्लास. अब सम बॉयज़ आर क्लास दिख रहा है क्या, बिल्कुल दिख रहा है। क्लास ये रहा, बॉयज़ ये रहा, सम दिख रहा है, बिल्कुल सही। पहला कंक्लूज़न क्या आ गया, सही आ गया। दूसरा कंक्लूज़न क्या बोल रहा है, some boys are class is a possibility. क्या कुछ क्लास क्या हो सकते हैं, बॉयज़ हो सकते हैं, ये संभावना है। तो हम क्या करेंगे, सम लिखा हुआ है तो सम चेक करेंगे और नो चेक करेंगे, और दोनों ही क्या आना चाहिए, गलत आना चाहिए। क्लास और बॉयज़ में नो दिख रहा है क्या, लाइन दिख रही है डायरेक्ट नहीं, मतलब ये क्या आ गया, गलत आ गया। क्लास और बॉयज़ में सम दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, मतलब ये क्या आ गया, सही। तो दोनों में से एक भी सही आ गया तो Possibility फॉलो नहीं करती, तो आंसर क्या हो जाएगा, गलत। इतनी बात आई समझ में। सम लिखा रहेगा तो हमने सम और नो दोनों चेक करना है, और अगर दोनों ही क्या आना चाहिए, गलत आना चाहिए, तब तो Possibility फॉलो करेगी। एक भी सही आ गया तो Possibility फॉलो नहीं करेगी, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब चलते हैं हम हमारे दूसरे कंक्लूज़न की तरफ, ठीक है। दूसरा कंक्लूज़न ये रहा आप लोगों के सामने, क्या लिखा हुआ अब दूसरा कंक्लूज़न में, सम टीचर्स आर गर्ल्स. सबसे पहले क्या चेक करना है, सम लिखा है मतलब सम और नो चेक करना है, ठीक है। दो कंक्लूजन दिए हुए हैं, सम और नो हमें चेक करना है। पहले पहले कंक्लूजन में सम है तो सम और नो दोनों चेक करेंगे। क्या लिखा सम टीचर आर गर्ल, किसका किसका चेक करना है, टीचर और गर्ल्स का, दोनों ही क्या आना चाहिए, गलत आना चाहिए, ठीक है। टीचर और गर्ल्स में टीचर कहाँ है, टीचर ये रहा, गर्ल्स कहाँ है, गर्ल्स ये रही, ठीक है। Some teachers are girl, teacher और गर्ल में सम दिख रहा है क्या, नहीं, मतलब ये क्या आ गया, गलत आ गया। टीचर और गर्ल में क्या दिख रहा है, नो दिख रहा है क्या, डायरेक्ट लाइन नहीं, मतलब ये भी क्या आ गया, गलत आ गया। दोनों गलत आ गए तो Possibility क्या करेगी, फॉलो करेगी, ठीक है। इतनी बात यही समझ में, दोनों कंक्लूजन क्या आ गए, गलत आ गए, मतलब Possibility क्या करेगी, फॉलो करेगी, ठीक है। अब दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है हमारा, some class are girl it is a possibility, ठीक है। सम क्लासेस आर गर्ल्स पूछा है, मतलब सम और नो फिर से हमें चेक करना है, क्योंकि क्या लिखा हुआ है, सम लिखा हुआ है, ठीक है। क्या चेक करेंगे हम, सम लिखा है तो सम चेक करेंगे और नो चेक करेंगे, और दोनों ही क्या आना चाहिए, गलत आना चाहिए। किसमें किसमें चेक करना है, क्लास और गर्ल में। क्लास और गर्ल्स ये रही, डायरेक्ट लाइन दिख रही क्या, नहीं, मतलब नो नहीं आएगा। क्लास और गर्ल में सम दिख रहा है, दोनों का रिलेशन दिख रहा है क्या क्लास और गर्ल्स का, नहीं, मतलब ये भी गलत। अब जब दोनों ही गलत आ गए तो Possibility फॉलो कर जाएगी, ठीक है। दो हमने पढ़ा, दो कंक्लूजन समझ आया इतना, हमने पहले स्टेटमेंट से ये ड्रॉ कर लिया, उसके बाद हमने देखा सम था तो हमने सम और नो दो, दोनों चेक करना है। नो रहेगा तो नो और सम दोनों चेक करना है, ठीक है। हमें पेयर को चेक करना है और दोनों ही क्या होने चाहिए, एक्चुअली में गलत होने चाहिए, ठीक है। दोनों ही गलत आएंगे तो Possibility सही, एक भी सही आ गया तो Possibility गलत, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। अब चलते हैं हम हमारे तीसरे कंक्लूजन की तरफ, teacher class boys student girls, ठीक है। ये टीचर, ये क्लास, ये बॉयज़, ये स्टूडेंट्स, ये गर्ल्स, ठीक है। ये स्टेटमेंट था। तीसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, सम स्टूडेंट्स आर क्लास. अब क्या पूछा है, पहला और दूसरा किसका पूछा है, सम का पूछा है, ठीक है। सम का पूछा है तो हम किसका किसका चेक करेंगे, सम और नो दोनों का चेक करेंगे। किसमें किसमें पूछ रहा है तो हम क्वेश्चन से देख सकते हैं, स्टूडेंट, ये स्टूडेंट्स और ये क्लास। तो इन दोनों में जब मुझे सम दिख रहा है क्या, बिल्कुल दिख रहा है, सम सम दिख रहा है, मतलब एक तो सही आ गया तो Possibility फॉलो करेगी नहीं, तो नो को चेक करने की ज़रूरत है क्या, बिल्कुल नहीं। एक भी सही आ गया तो Possibility फॉलो नहीं करेगी। हम नो देख लेते हैं, क्लास और स्टूडेंट में नो है क्या, नहीं, पर एक भी सही आ गया तो Possibility फॉलो नहीं करेगी। सम है, बिल्कुल है, तो संभावना हो सकती क्या, जब कोई चीज़ एक्चुअल में है तो नहीं हो सकती, तो ये क्या आ जाएगा, गलत आ जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम दूसरा क्या बोल रहा है, सम बॉयज़ आर क्लास. अब इसमें भी सम का ही पूछ रहा है और किसमें किसमें पूछ रहा है, बॉयज़ और क्लास में, ठीक है। क्या पूछा है, बॉयज़ और क्लास में। अब सम पूछा है तो हम किसको चेक करेंगे, सम और नो दोनों को। बॉयज़ और क्लास में सम दिख रहा है, मतलब बिल्कुल सम सही आ गया तो Possibility क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। आ गया तो Possibility क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, ठीक है। एक भी सही हुआ तो Possibility क्या हो जाती है, गलत हो जाती है। इतनी बातें आई समझ में। अब चलते हैं हम हमारे चौथे कंक्लूजन की तरफ। चौथा कंक्लूजन ये रहा आप लोगों के सामने। क्या लिखा हुआ है चौथे कंक्लूजन में, सम गर्ल्स आर फ्लावर्स, ठीक है, सम गर्ल्स आर फ्लावर्स पूछा है। पहला कंक्लूजन, दूसरा कंक्लूजन, सम पूछ रहा है तो हम क्या चेक करेंगे, सम और नो दोनों चेक करेंगे। किसमें बोल रहा है, गर्ल्स और फ्लावर में। गर्ल्स तो दिख रहा है, कहीं पे फ्लावर दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है। कहीं पे भी फ्लावर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो हम बता सकते हैं क्या, कुछ भी नहीं बता सकते। तो Possibility है बिल्कुल कि हो भी सकता है, हमें क्या पता, हमें पता है कि एक्चुअली नहीं पता, तो हम हाँ या ना कुछ भी नहीं बोल सकते। मतलब बिल्कुल संभावना है कि गर्ल्स क्या है, फ्लावर्स हो सकती है, ठीक है। जब कुछ भी नहीं पता रहता तो उसकी संभावना बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही होती है। यहाँ पे गर्ल्स दिया है, फ्लावर्स दिया है क्या नहीं, तो मतलब हो भी सकता है नहीं भी, हमें पता है क्या नहीं, मतलब संभावना है बिल्कुल कि हाँ हो सकता है, हमें पता थोड़ी ना एक्चुअली में नहीं पता, मतलब Possibility है बिल्कुल, ठीक है। और दूसरा कंक्लूजन क्या हो रहा है इसमें, some class are teacher, class का पूछा और टीचर का पूछा है। क्या पूछ रहा है, सम, मतलब सम और नो दोनों चेक होगा। सम है क्या टीचर क्लास में, नहीं। नो है क्या टीचर क्लास में, बिल्कुल सही। अब एक सही आ गया तो Possibility गलत, ठीक है। ये समझ में आया। सम गर्ल्स आर फ्लावर्स बोला है, फ्लावर नहीं पता हमें तो फ्लावर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, मतलब संभावना बिल्कुल है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, some class are teacher, some class are teacher, some class are teacher दिया हुआ है तो हम सम और नो दोनों चेक करेंगे। सम है क्या, नहीं, तो मतलब गलत, और नो है क्या, बिल्कुल है, मतलब सही, और एक भी सही आ गया तो Possibility गलत, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब चलते हैं हम हमारे दूसरे कंक्लूजन की तरफ। इस स्टेटमेंट को ड्रॉ कर लिया जाए पहले। क्लास, क्लास था, फिर ये बॉयज़ था, ये स्टूडेंट्स थे, ये गर्ल्स थे, ठीक है, यही था ना बिल्कुल। अब क्या बोल रहा है इसमें, no class can be students, ठीक है, नो पूछा है मतलब नो और सम दोनों चेक होगा। किसमें किसमें पूछ रहा है, क्लास और क्लास और स्टूडेंट में। नो है कि क्लास और स्टूडेंट में, नहीं, मतलब नहीं आएगा, ठीक है, डायरेक्ट लाइन नहीं है, मतलब आंसर क्या हो गया, गलत हो गया। अब क्लास और स्टूडेंट में सम है, बिल्कुल है, एक भी सही हुआ तो Possibility गलत, ठीक है। अब क्या दिया है दूसरा कंक्लूजन, ऑल पूछ रहा है, किसके किसके बीच में पूछा है ऑल को, स्टूडेंट्स और बॉयज़ के बीच में, ठीक है। ऑल पूछा है तो अब ऑल के साथ किसका चेक करेंगे हम, इसके पेयर का। ऑल किसके साथ जोड़ी बनाता है, सम नॉट के साथ, ठीक है। अब सम नॉट और ऑल चेक करना है हमें स्टूडेंट्स और बॉयज़ में, ठीक है। अब क्या पूछा, all students are boys, all student boys है क्या, बिल्कुल नहीं है। ऑल बॉयज़ स्टूडेंट है पर स्टूडेंट बॉयज़ है क्या, नहीं है, मतलब ये क्या क्या गलत आ गया। बॉयज़ और स्टूडेंट में सम नॉट है क्या, सम नॉट नहीं है, मतलब क्या आ गया, ये भी गलत आ गया, और दोनों गलत आ गया तो Possibility क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में, दोनों गलत आ गया तो Possibility क्या आ गई, सही आ गई, ठीक है। तो अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओनली सेकंड फॉलो, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब, अब चलते हैं हम हमारे नए स्टेटमेंट की तरफ। नया स्टेटमेंट ये रहा आप लोगों के सामने, क्या लिखा हुआ है, some A are not B, मतलब some A are not B, ठीक है। स्टेटमेंट में हम ऐसे ड्रॉ करते हैं, मैंने बताया था, some B are not C, some B are not C, ठीक है। और क्या बोल रहा है, some C are D, some C are D, इतना लिख लिया मैंने। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूज़न की तरफ। कंक्लूज़न नंबर फर्स्ट ये रहा, ठीक है। क्या बोल रहा है, some A are not B, some not का पूछ रहा है, सम नॉट का मतलब सम नॉट और ऑल दोनों चेक होगा, किसमें किसमें, ए और बी में, ठीक है। ए और बी में सम नॉट है क्या, बिल्कुल है, एक भी सही तो Possibility गलत, ऑल को चेक करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, जब एक भी सही हो गया तो Possibility तो गलत आनी आनी है, ठीक है। अब क्या पूछा है, some A R B is a possibility, अब किसका पूछ रहा है, सम का पूछ रहा है, ठीक है। अब पूछ रहा है ये सम का, तो सम में क्या हो जाएगा, सम और नो दोनों चेक करेंगे। सम ए आर बी है क्या, नहीं। नो ए आर बी है क्या, नहीं। ये क्या है, सम नॉट का है, ठीक है, नो का नहीं है तो नो आएगा क्या, नहीं, मतलब दोनों गलत, मतलब Possibility बिल्कुल सही। इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, ओनली सेकंड फॉलो, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब चलते हैं हम हमारे दूसरे कंक्लूजन की तरफ। दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, some C are not B, some C are not B बोल रहा है, मतलब सम नॉट का पूछा है किसी किसके बीच में, सी और बी के पूछ में, ये बीच में ये पहला दूसरा, ये सम नॉट पूछा है, सम नॉट पूछा है मतलब सम नॉट और ऑल दोनों चेक होगा, किसी किसी बीच में, सी और बी के बीच में। ऑल सी आर बी है, नहीं, मतलब ये क्या आ गया, गलत। Some C are not B है, नहीं। Some B are not C है, some C are not B नहीं है, ठीक है। एक ही तरफ से रिलेशन होता है सम नॉट का, ठीक है, दोनों तरफ से रिलेशन नहीं होता है। Some B are not C बोला है हमें, some C are not B नहीं बोला है, मतलब ये भी क्या आ गया, गलत आ गया, ठीक है। इसका इसके साथ रिलेशन नहीं बताया सी का, बी का सी के साथ बताया है कि बी का कुछ हिस्सा सी के घर में नहीं जा सकते, ठीक है। सी आ सकता है, हमें नहीं पता, तो हम अभी कुछ बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते। सम नॉट क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। सी का बी से हमें नहीं पता, तो ये क्या हो गया, गलत। जब दोनों गलत तो Possibility बिल्कुल सही, ठीक है। अब दूसरा कंक्लूजन क्या पूछ रहा है, some B are not C, अब भी सम नॉट पूछ रहा है, सम नॉट और ऑल चेक करेंगे किसके किसके बीच में, बी और सी के बीच में। बी और सी में ऑल दिख रहा है, नहीं, मतलब ऑल तो गलत आ गया। बी और सी में सम नॉट दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, some B are not C, मतलब ये क्या आ गया, सही। एक भी सही आ गया तो Possibility गलत, ठीक है। दूसरा कंक्लूजन भी समझ आ गया। अब चलते हैं हम हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, क्या लिखा है स्टेटमेंट, कंक्लूजन सॉरी, ऑल, मतलब क्या चेक करना है, ऑल और सम नॉट चेक करना है। किसके किसके बीच में चेक करना है? ए और बी के बीच में। ए और बी में ऑल है क्या? नहीं है। ए और बी में सम नॉट है क्या? बिल्कुल है, मतलब एक भी सही आ गया तो Possibility क्या हो जानी मेरी, गलत हो जानी, ठीक है। ऑल है कि ए बी में? नहीं है, ऑल गलत आ गया। सम नॉट है क्या ए बी में? सम ए और नॉट भी बिल्कुल है, मतलब ये क्या आ गया सही, और एक भी कंक्लूजन सही, एक भी ये सही आ गया, एक भी पेयर सही आ गया तो Possibility क्या हो जाती है, गलत हो जाती, मैंने गलत कर लिया, ठीक है। अब इसी का दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, नो सी इज डी। अब नो पूछ रहा है तो नो और सम दोनों चेक होगा। सी और डी में, सी डी में नो दिख रहा है, नहीं, सी डी में सम दिख रहा है, बिल्कुल सही, एक भी सही तो Possibility गलत। इसका आंसर क्या हो जाएगा, neither first follow nor second follow, या फिर बोथ आर नॉट फॉलो, ठीक है। इतना समझ में आया, बोथ आर नॉट फॉलो, दोनों क्या आ गए, गलत आ गए, ठीक है। आज हमने क्या सीख लिया, Possibility case को जानना सीख लिया। सिर्फ इतना ही है, Possibility case बहुत ईजी है। सिर्फ इसमें क्या चेक करना पड़ता है, नो और सम का पेयर हो, ऑल और सम नॉट का पेयर हो, ठीक है, यही देखना पड़ता है। एक भी दिया रहेगा तो हम दोनों को चेक करेंगे, एक भी दिया रहेगा तो हम दोनों को चेक करेंगे, और दोनों ही गलत आना चाहिए, ठीक है। दोनों गलत आएगा तो Possibility फॉलो कर जाएगी, दोनों में से अगर एक भी सही आ गया तो Possibility फॉलो नहीं करती। बस इतना ही बात हमें इसमें Possibility case में ध्यान रखना है, ठीक है। हमारा इसका सेंस क्या निकल के आया कि हम जब भी देखेंगे कंक्लूजन में Possibility है, Possibility लिखा हुआ है, मतलब ये क्या है, पॉसिबल केस है, पहली बात। दूसरी बात, पॉसिबल केस में कभी भी आइदर और फॉलो नहीं करेगा। तीसरी बात, हमेशा हम किसको चेक करेंगे, no some all some not को। एक भी दिया रहेगा तो हम उसके पेयर को तुरंत चेक करेंगे, ठीक। चौथी बात, दोनों ही क्या होना चाहिए, गलत होना चाहिए। दोनों गलत होगा तो Possibility फॉलो करेगी, एक भी सही हो गया तो Possibility फॉलो नहीं करेगी, ठीक। ये चार बातें ही हैं जो इसका सार निकल के आ रही है आज की क्लास से, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। आज हमने पढ़ लिया Possibility का केस, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने अब चार पार्ट कंप्लीट कर लिए। कल मैं पांचवा पार्ट पढ़ाऊंगी जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, निगेटिव Possibility, ठीक है। कल हम ये जानना सीखेंगे, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। आज मैं इस क्लास को यहाँ पे एंड अप करती हूँ। कल हम पार्ट फाइव पढ़ेंगे जिसमें हम निगेटिव Possibility पढ़ेंगे, ठीक है। अगर आपके लिए ये session हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और लाइक करना ना भूलें, ठीक है। session को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.